आज हम बात करते हैं कि आपके हाथों में ये अगर रेखाएँ हैं तो आप एक अच्छा बिज़नेस कर सकते हैं। अगर दूसरी जो रेखा बता रहे हैं अगर वो रेखा है तो आप सिर्फ जॉब ही कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत से सवाल आते थे कि हम जॉब करें या बिज़नेस करें, तो आपके लिए सिर्फ आप ये देखें कि आपके हाथों में अगर ये रेखा है तो आप जॉब करने में सक्षम सक्षम हैं। बहुत से आदमी के मन में होता है कि हम अपना शॉप खोलें या हम अपना फैक्ट्री लगाएँ या हम अपना टीम तैयार करके अपने जीवन में आगे बढ़ने का कोशिश करें, लेकिन उन्हें उसमें सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी ये आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। अब है कि सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कुछ रेखाओं के बारे में। जैसे कि आप जानते हैं कि ये जो रेखा यहाँ से निकलती है ये जीवन रेखा कहलाती है। ये सब व्यक्ति के हाथ में होता है, ये जीवन रेखा कहलाती है। सिर्फ यहाँ से एक रेखा निकलती है जो कि मस्तिष्क रेखा कहलाती है और यहाँ से एक रेखा निकलती है जो कि हृदय रेखा कहलाती है। अब ये रेखा हम अभी यहाँ तक छोड़ रहे हैं क्योंकि अगर ये गुरु पर्वत तक या शनि पर्वत तक या सूर्य पर्वत तक जाता है तो इसकी दूसरी मीनिंग होता है, लेकिन हम इसमें सिर्फ बिज़नेस के बारे में ही बात करने वाले हैं और जॉब के बारे में बात करने वाले हैं। अब है कि किसी भी व्यक्ति का अगर बिज़नेस अच्छा चलेगा तो सबसे पहले उसके हाथों में ये देखना पड़ेगा कि उसका बुध पर्वत, यानी कि ये जो पर्वत होता है ये बुध पर्वत होता है। किसी भी व्यक्ति के हाथ में अगर ये पर्वत इतना दूर जो है ये पूरा उठा हुआ नहीं होना चाहिए और ना ही पूरा धंसा हुआ होना चाहिए और इस पर जाले नहीं होनी चाहिए, ऐसी ऐसी अगर जाले नहीं है। और दूसरा चीज कि यहाँ से ये जो पोर आपको दिख रहा है ये थोड़ा अगर नीचे है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम बिज़नेस में आपको करेगा, लेकिन अगर ये यही अगर आपको ऊपर की ओर है और ये पूरा रेखा अच्छा, पूरा पर्वत अच्छा है तो आप बिज़नेस में अच्छा कर सकते हैं। अब किसी भी व्यक्ति के हाथ में दूसरा चीज बिज़नेस के लिए देखा जाता है कि उस उस वो व्यक्ति प्रैक्टिकल है या नहीं है। अगर वो व्यक्ति प्रैक्टिकल है तो ही अपने जीवन में आगे बढ़ सकता है, चाहे वो जॉब में हो या बिज़नेस में हो। बिज़नेस में ये बहुत अच्छी तरह से देखना जरूरी है। अब प्रैक्टिकल के लिए क्या देखना पड़ता है कि किसी भी व्यक्ति का ये जो उंगली का ये पोर होता है, जैसे ये पोर अगर किसी व्यक्ति का समझ लो कि छोटा है, अगर ये भी छोटा है और ये भी छोटा है, यानी कि ये तीनों बराबर नहीं होना चाहिए। ये बीच का जो पोर है ये थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। ये अगर इस उंगली में, यानी कि ये कनिष्ठ उंगली में अगर है तो अति उत्तम है। अगर सभी उंगली में है तो थोड़ा प्रॉब्लम होगा, इस सभी उंगली में नहीं होना चाहिए। सिर्फ ये उंगली में आप देखें कि इसकी जो लंबाई है, ये पोर की जो लंबाई है, ये थोड़ा बड़ा होना चाहिए। अगर इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है तो उस पर्वत को देखना जरूरी, जरूरी होता है कि उस पर्वत पर उसका, उसके कॉन्फिडेंस का या पर क्या असर पड़ता है और वो प्रैक्टिकल किस क्षेत्र में है, ये देखना जरूरी होता है। अब है कि बिज़नेस की सबसे पहले ये बता दिए कि ये होना बहुत ज़रूरी है और प्रैक्टिकल के लिए ये दो, दो चीज़ होना किसी भी व्यक्ति के हाथ में बहुत ज़रूरी है। अब है तीसरा चीज़, इसकी जो लंबाई होती है, ये पोर की लंबाई, यानी कि कनिष्का उंगली की ये पोर की लंबाई और अंगूठा की ये लंबाई, ये दोनों लंबाई अगर समान है तो भी वो व्यक्ति बिज़नेस में आगे बढ़ सकता है और अच्छी सफलता उसे बिज़नेस में मिल सकती है। अब है अगर किसी व्यक्ति की इस उंगली का जो ये पोर होता है, यानी कि सूर्य पर्वत के ऊपर का जो ये पर, ये उंगली होता है, इस यहाँ से, यानी कि जैसे कि इसमें है, अगर ये बड़ा है उंगली, यहाँ से अगर ये बड़ा हुआ उंगली है, अगर दिख, देखते हैं तो ऐसे व्यक्ति को बिज़नेस में अच्छी सफलता मिलने की संभावना व्यक्त की जाती है किसी भी व्यक्ति के हाथ में। अब है कि अगर किसी भी व्यक्ति को बुध पर्वत पर अगर स्टार का चिन्ह है, स्टार का चिन्ह है या त्रिभुज का चिन्ह है, तो ऐसे व्यक्ति भी बिज़नेस में बहुत आगे जा सकते हैं। यानी कि ऐसे व्यक्ति डिस्ट्रीब्यूशन या इलेक्ट्रॉनिक्स की सामान या मोबाइल की जो शॉप होती है, इसमें आगे बढ़ने की इसमें क्वालिटी होती है और ये आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन इसके लिए हम आपको वीडियो दे रहे हैं, लेकिन इसमें आप जान लें कि बुध पर्वत पर अगर ऐसे निशान है तो इस क्षेत्रों में वो आगे बढ़ने की संभावना होती है और आगे बढ़ सकते हैं। अब आते हैं इसके साथ साथ मस्तिष्क रेखा पर। मस्तिष्क रेखा जो होती है वो किसी व्यक्ति का यहाँ से निकलती है, किसी व्यक्ति का यहाँ से निकलती है, कहीं से भी निकले मस्तिष्क रेखा। अगर ये सीधा जा रहा है, अगर सीधा यहाँ तक चंद्रमा तक अगर आ रहा है या नहीं भी आ रहा है, ये सीधा अगर यहाँ जा रहा है, सिर्फ ये नीचे झुकना नहीं चाहिए। अगर ये सीधा अगर चला गया तो भी ये हाथ बिज़नेस में अच्छा करेगा, इससे प्रॉब्लम नहीं होगी।
अगर ऊपर जाता है तो भी अच्छा है, लेकिन वो नीचे नहीं आना चाहिए। नीचे आने पर थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। अब है कि ये जो हृदय रेखा होती है, ये हृदय रेखा अगर किसी व्यक्ति का यहाँ से निकला और यहाँ से निकला अगर गुरु पर्वत तक चला जाता है तो वो जॉब के लिए होता है। अगर यहाँ तक चला गया तो वो व्यक्ति जॉब में ही अच्छा कर सकता है। शनि पर्वत पर चला गया तो इसका अलग मीनिंग होता है। लेकिन अगर किसी व्यक्ति का ये सीधा यहाँ तक चला आता है या यहीं पे आके रुक जाता है, यहाँ पे दो भागों में बट जाता है, तो ऐसे व्यक्ति भी बिज़नेस में अच्छा कर सकते हैं। उन्हें अच्छा करने की संभावना बिज़नेस में बहुत ज़्यादा होती है। अब है कि किसी भी व्यक्ति का अगर ये सब रेखा जितना भी हम चीज बताए हैं उस चीज के अलावा एक चीज और देखना होता है, किसी भी व्यक्ति में ये पर्वत, हाथ का ये जो पर्वत है, ये पर्वत देखना सबसे जरूरी है बिज़नेस के क्षेत्र में। ये होता है शुक्र पर्वत, यानी कि इस शुक्र पर्वत पर थो, ये थोड़ा पिंक कलर का होना चाहिए, अगर है तो अच्छा है, अगर नहीं भी है तो ये थोड़ा उठा हुआ होना चाहिए, ज़्यादा उठा भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा धसा भी धसा भी नहीं होना चाहिए। और इस पर जाले, बहुत ज़्यादा जाले नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा। अगर वर्गाकार जाले, जैसे वर्गाकार जाले अगर किसी व्यक्ति ये अपॉर्चुनिटी का होता है तो ये अच्छा है, लेकिन ज़्यादा जाले अगर होगी तो ये प्रॉब्लम कर सकता है, क्योंकि शुक्र अच्छा होने के बाद ही बुध उसको साथ देगा तो वो अच्छा बिज़नेस आगे कर सकता है और पैसा को कमा सकता है। यानी कि शुक्र आपका देखना बहुत जरूरी होता है। अब है कि ये सब रेखाएँ किसी भी व्यक्ति के हाथ में है तो वो सफल बिजनेसमैन बन सकता है। अगर बिज़नेस रेखा जो भी निकलती है वो बिज़नेस रेखा उसके पास में गहरा है या मोटा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन अगर ये सब साइन आपके हाथों में बन रहा है तो आप जॉब बिज़नेस में अच्छा करने की संभावना हंड्रेड परसेंट बढ़ जाती है। अब है कि बहुत से व्यक्ति को ऐसा होता है, जैसे कि मैं अगर देखता हूं तो ये सब लाइनें उसके पास में है लेकिन वो बिज़नेस कर ही नहीं रहा है, तो वो क्या होगा? वो बिज़नेस कुछ नहीं हो सकता है उस उस हाथों का, उस लकीर का, क्योंकि आपको कर्म करना पड़ेगा ही। कर्म के अलावा उसका कोई सॉल्यूशन ही नहीं है। कर्म करेंगे तो ही आपको सफलता मिल सकती है। अब है अगर इस रेखाओं के बावजूद अगर आप कर्म कर रहे हैं, बिज़नेस कर रहे हैं और आपको सफलता नहीं मिल रही है, तो आप सिर्फ अपने हाथों में देखें कि बुध और शुक्र की क्या स्थिति है, और शनि अगर थोड़ा भी सही है तो आप बिज़नेस में अच्छा कर सकते हैं। अगर नहीं हो रहा है तो आप इसका उपाय कर सकते हैं। उपाय बहुत ज़्यादा नहीं है, छोटा सा उपाय होता है। आप किसी भी एस्ट्रोलॉजर से मिलकर या पामिस्टर से मिलकर आप उसका उपाय कर लें। एक दो सौ रुपये में जो भी उपाय मंत्र जो भी कहता है वो पहन ले या स्टोन पहन ले, मंत्र का उच्चारण कर लें, इससे आपकी सफलता में थोड़ा इंक्रीजमेंट होगा। ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट हो ही जाएगा, लेकिन उपाय करने के बाद उसका हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन आपको मिलेगा ही मिलेगा, इसे कोई नहीं रोक सकता है। दोस्तों, अगर आपके पास में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट में कर सकते हैं या नीचे वेबसाइट का लिंक है वहां पर भी जाकर आप कमेंट कर सकते हैं, उस पर पोस्ट भी है और उसको भी पढ़ सकते हैं। दोस्तों, अगर ये चैनल अच्छा लगा हो तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें। धन्यवाद।